नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UP ANM भर्ती 2022 को लेकर के बात करेंगे, फाइनल कट ऑफ कितना जा सकता है। आप लोग अपने नंबर ज़रूर शेयर करते रहिएगा कैटेगरी के साथ में कि कितना, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं और कितने मार्क्स आपके हैं। हमारे पास अभी जितने भी नए कमेंट्स आपके आए हैं, बहुत सारे उसमें हो सकता है कि कमेंट आपके रिपीट भी हुए हों, फिर भी हज़ार से ज़्यादा हमारे पास आप सभी के जो मार्क्स हैं आपने शेयर किया है वो है। तो मैं सभी की तरह यह नहीं बोलूँगा कि हमारे पास दस हज़ार लोगों का सर्वे का डेटा है, जबकि उन लोगों के पास होता सौ का भी डेटा नहीं है, लेकिन दस हज़ार के लोग दावा करते हैं, जितना होना चाहिए जिन्हें उतना बताना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको जो भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताऊँगा, एक मैं रेंज बताऊँगा और इसी के बीच में लगभग आपके जो फाइनल मेरिट है, फाइनल जो कट ऑफ है वो जा सकती है। आज हम लोग इस इस वीडियो में कट ऑफ को लेकर के बात कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग आगे जो है दो तीन दिन केवल और केवल प्रमाण पत्रों को लेकर के, डॉक्यूमेंट्स को लेकर के बात करेंगे। जिनको मन, जिनके मन में थोड़ा भी डाउट हो कि हमें नया बनवाना चाहिए क्या, तो आप नया बनवा लीजिए, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ध्यान रहे कि जो form भरने की लास्ट डेट है पाँच एक दो हज़ार बाईस, इसके पहले के आपके सभी डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, चाहे आपका आपका ए एन एम का डिप्लोमा हो या कोई भी सर्टिफिकेट हो या आपके दसवीं बारहवीं, मतलब वो सब तो आपके पहले के ही रहेंगे। लेकिन जैसे और जो बाद में आपने बिल्कुल कोई अपीयरिंग में रहे होंगे या कोई जिन किसी का ए एन एम का डिप्लोमा या सर्टिफिकेट नहीं आ पाया होगा, उसमें एक रजिस्ट्रेशन भी कराना होता है, आप लोग जानते होंगे उसके बारे में अच्छे से। और एक जो संविदा वाला अनुभव प्रमाण पत्र है, वो प्रमाण पत्र आप बाद में बनवा सकते हैं, अनुभव प्रमाण पत्र, उसमें दिक्कत नहीं होती। लेकिन बस आपको ये ध्यान दे रखना होता है कि इस डेट तक जितना आपका हुआ रहेगा अनुभव, उतने का ही आप बनवाइएगा। आप आज की डेट से मत बनवाइएगा, अदरवाइज आपका वो तुरंत रिजेक्ट हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। इस डेट से ही आप अपने अनुभव काउंट करके उतने का ही आप बनवाएंगे अनुभव प्रमाण पत्र, आप आज की डेट से नहीं बनवाएंगे। बहुत ये गलती हो सकती है, इसलिए इसको आप ध्यान से सुन लीजिए। जाति निवास आपके पास पुराना होना चाहिए, मतलब इसके पहले का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। वो तो हमने इसलिए नया बनवाने के लिए आप सभी से एक सजेस्ट किया था कि मान लीजिए पहले के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें या तो कुछ गलतियां हो गई हो, या हमें जैसे बनवाना था वो हम नहीं बनवा पाए, पिता पक्ष से निर्गत नहीं बनवा पाए, तो हम अभी बनवा लें एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के लिए, ताकि हम वेरीफाई करवा सकें अपने आप को कि हमारी कैटेगरी यही है, हमको यही इसी जाति का जो हमें आरक्षण मिलना चाहिए। बस इसके लिए हमने बोला था। कोई भी छोटी छोटी या बड़ी बड़ी से बड़ी गलती हो, आप उसके लिए एफिडेविट जरूर लिखवा लीजिएगा। संविदा दो साल था, तीन साल भर दिया हमने, उसका भी आप एफिडेविट लिखवा लीजिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ही आप जो कर सकते हैं कर सकते हैं। उस, उसके बाद फिर एक बार डीबी हो जाने के बाद फिर आप कुछ नहीं कर पाएंगे, फिर सीधे मेरिट बनेगी, फिर वहाँ पे बहुत सारे लोग रिजेक्ट भी हो सकते हैं अगर गलती हुई तो। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। और जाति वाला हमने आपको बस ये सजेस्ट किया था कि जैसे मान लीजिए आपको थोड़ा भी डाउट लगे तो आप एक बनवा सकते हैं एफिडेविट की हमारी जो है जाति चेंज नहीं हुई है, हालांकि वहाँ पे जाति प्रमाण पत्र ही आपका देखा जाएगा।
चलिए, तो यहाँ पर जितने लोगों को मौका मिला है सत्रह हज़ार सात सौ तेरह यहाँ पर शायद लगभग इतने ही हैं। तो इसमें से जितने भी लोग डीबी के बाद बचेंगे, मान लेते हैं यहाँ से सत्रह हज़ार समथिंग, और हम तो चाह रहे हैं कि सबका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्लियर हो, लेकिन फाइनल सिलेक्शन कितने कितने लोगों का होगा, केवल यहाँ पर नौ हज़ार दो सौ बारह का। ये भी कैटेगरी वाइज, जैसे जनरल कैटेगरी में हो सकता है कि एक सीट पर दस, एक सीट पर दो से तीन दावेदारी हो, फ्रीडम फाइटर और ex सर्विसमैन की हो सकता है कि एक सीट पर एक भी दावेदारी ना हो, वहाँ पे सीटें खाली चली जाएँ। तो कैटेगरी वाइज ये कट ऑफ वेरी करेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, सीधे हम कट ऑफ पर आ जाते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल कैटेगरी के लिए। मेरे हिसाब से जनरल कैटेगरी की कट ऑफ पैंतालीस से लेकर के पचास के बीच तक जा सकती है। samvida karmi ऐसे बहुत लोग हैं जिनके मार्क्स चालीस से पचास के बीच में हैं, बहुत कम लोग हैं ऐसे, दस परसेंट हैं, अब उससे भी कम हो सकते हैं जिनके मार्क्स पचास, साठ, सत्तर, अस्सी ऐसे हैं, बहुत कम लोग हैं। ज़्यादातर लोगों के जो मार्क्स हैं चालीस से पचास, पचास से पचपन तक, बस इसी बीच में है। तो मेरे हिसाब से अधिकतम से अधिकतम आपका पचास जाना चाहिए final cut off general category के लिए, और ये पैंतालीस तक भी हो सकता है, पैंतालीस से पचास के बीच में हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है और इससे प्लस भी जा सकता है। obc कैटेगरी में देख लीजिए तैंतालीस से लेकर के सैंतालीस तक, जिनके भी कम हो इससे तिरालीस से obc में, या फिर जैसे हमने जनरल का बताया पैंतालीस से पचास, आपका जनरल में पैंतालीस से कम है, आपका पैंतीस है, अड़तीस है, उनतालीस है, चालीस है, आपको निराश नहीं होना है अभी से, क्योंकि ये जो भी हम चीज़ें बता रहे हैं हमारे पास लगभग बारह साढ़े बारह सौ का डेटा है आपका, और किसी के पास भी दो तीन सौ से ज़्यादा डेटा नहीं होते हैं। बस लोग अपने हिसाब से दावा करते हैं कि हमारे पास पाँच हज़ार सर्वे का डेटा है, दस हज़ार लोगों ने सर्वे कमेंट किया है, केवल लोग दावा करते हैं, ऐसा किसी के पास नहीं होता है। लेकिन हमारे आप खुद देख लीजिए, किसी भी आप एक वीडियो पे चले जाएंगे, आप उसमें कम से कम दो ढाई सौ कमेंट होंगे, तो उसमें नब्बे परसेंट से ज़्यादा कमेंट आपके सिर्फ और सिर्फ आपने मार्क्स शेयर करके पूछा होगा कि हमारा इसमें हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। दस पंद्रह परसेंट कमेंट आपके ऐसे होते हैं जो डॉक्यूमेंट से संबंधित प्रश्न होते हैं। लेकिन अब मेरा निवेदन आप सभी से ये है कि अब जो है आपके नब्बे प्रतिशत कमेंट ऐसे होने चाहिए जिसमें आप केवल डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट्स को लेकर के बात करेंगे। पूरा फोकस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर होना चाहिए और डॉक्यूमेंट की लिस्ट, इसके बाद मैं एक वीडियो बनाऊंगा उसमें डॉक्यूमेंट की लिस्ट को लेकर के और बाकी जो आपके कुछ डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ ऐसे प्रश्न रहेंगे जो पहले हमने डिस्कस न किए हों तो उनको भी हम जरूर ले लेंगे, ठीक है। बाकी इससे प्लस भी जा सकता है जिसके चांस बहुत कम रहेंगे, इससे नीचे भी मेरिट आ सकती है उसके चांस रहेंगे।
मैं आपको जो भी यहाँ पर रेंज बता रहा हूँ कट ऑफ के लिए, ये केवल एक्सपेक्टेड है, इससे ज़्यादा तो जाने के चांस बहुत कम रहेंगे, लेकिन मेरिट इससे नीचे आने के चांस बहुत ज़्यादा रहेंगे। ये डिपेंड करेगा कि कितने कैंडिडेट्स डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद बचते हैं और उसमें भी कितने samvida karmi वाले हैं, क्योंकि मेरिट उनसे ही ज़्यादातर ज़्यादा जाएगी। बिना संविदा वाले जो ऐसे हैं, नॉन संविदा वाले आप हैं, तो आप ज़्यादातर लोगों के मार्क्स बहुत अच्छे नहीं होंगे, चालीस पैंतालीस पचास अधिकतम होंगे, सत्तर साठ सत्तर पैंसठ वाले बहुत कम लोग होंगे। sc कैटेगरी में देख लीजिए यहाँ पर थर्टी सिक्स से लेकर के फोर्टी वन तक, ये बिल्कुल मैं मैक्सिमम लेके चल रहा हूँ, इससे कम ही आने के चांस रहेंगे। मैं भले यहाँ पे प्लस कर दे रहा हूँ, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। चाहे जनरल में पचास से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, या फिर obc में फोर्टी सेवन बहुत है ये, बिल्कुल इससे ऊपर मेरिट नहीं जानी चाहिए। sc कैटेगरी में थर्टी सिक्स से लेकर के फोर्टी वन तक, थर्टी सिक्स से नीचे भी मेरिट आ सकती है। किसी को भी निराश नहीं होना है ये कट ऑफ का वीडियो देख करके। मेरा ये विनम्र अनुरोध है आप सभी से, अपने मार्क्स आप सभी शेयर करते रहिए। अभी मैं इसको और प्रिसाइज करूंगा और आपको एक्यूरेट फाइनल कट ऑफ बताऊंगा, जो लगभग आपके जो रिजल्ट आएंगे जब फाइनल, उसमें जो कट ऑफ होगा लगभग उसी के बराबर रहेगा। st का देख लीजिए, देखिए st में मेरे हिसाब से यहाँ पे सबका जो है यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा, सबका लगभग। बहुत रेयर केस में हो सकता है कि यहाँ पर कुछ कैंडिडेट्स बचे, या हो, ऐसा भी हो सकता है कि सीटें खाली न रह जाए इनकी। ews कैटेगरी का देख लीजिए, ews कैटेगरी में थर्टी सिक्स से लेकर के फोर्टी टू तक, मतलब जितना लगभग हमने sc का बताया है लगभग उतना ही। ये बिल्कुल एक्सट्रीम रेंज है, अधिकतम रेंज है, इससे नीचे ही मेरिट आने चाहिए। ये मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ आपको, इससे थोड़ा सा मेरिट नीचे ही आने के चांस रहेंगे। छत्तीस से लेकर के बयालीस के बीच में फाइनल कट ऑफ जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि हमारे तो नंबर कम है, पच्चीस हैं, बीस हैं, पंद्रह हैं, तो हम क्यों जाएं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने। ऐसी गलती भैया आप लोग कोई भी मत करिएगा, मेरा आप सभी से विनम्र निवेदन है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सभी को कराना है। फ्रीडम फाइटर में सभी का हो जाना है, हो सकता है कुछ सीटें खाली रह जाएं। यहाँ पर भी सेम सबका हो जाना है, हो सकता है कुछ सीटें खाली भी रह जाएं। बहुत रेयर केस में ही ऐसा हो सकता है कि कुछ कैंडिडेट्स बचें। पीएच में देखिए, कोई पीएच के लिए अलग से कोई सीट नहीं है, तो पीएच का कोई आरक्षण नहीं मिलेगा। हाँ, जैसे पीएच के कैंडिडेट है, मान लीजिए आप जनरल में है पीएच है, या obc आप हैं पीएच है, या आप sc हैं पीएच है, st हैं पीएच है, या फिर आप बस इतने ही ews हो गया। तो जो हमने कट ऑफ बताई है इन कैटेगरी के लिए, आप ये भूल जाइए कि आप पीएच में हैं, क्योंकि पीएच के लिए कोई रिजर्वेशन है ही नहीं इस भर्ती में, कोई सीट है ही नहीं। तो आप भूल जाइए कि आप पीएच में हैं। आप बस ये याद रखिए कि दूसरी कैटेगरी आपकी क्या है, क्योंकि दो तरह के आरक्षण होते हैं, क्षैतिज और वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर। तो आप बस ये कैटेगरी याद रखिए और इन कैटेगरी के लिए हमने जो भी आपको कट ऑफ बताई है वही कट ऑफ आपके लिए जाएगी।
तो डीवी सबको कराना है, जिनके कम नंबर है आपको भी डीवी कराना है। अभी से आपको निराश नहीं होना है। क्या पता जो मैं बता रहा हूँ कट ऑफ, ये कट ऑफ पूरी तरह से गलत साबित हो जाए, गलत हो जाए, इससे कम कट ऑफ हो जाए। मैं तो बस इतना ही आप सभी के लिए विश करता हूँ, प्रे करता हूँ। तो इसलिए आप सभी लोग बस पूरा फोकस अपना केवल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर रखें। आगे की जो भी अपडेट्स होगी वो भी आपको बताई जाएगी। फिलहाल में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे डॉक्यूमेंट्स की पूरी लिस्ट को लेकर के। हमने एक बार पहले भी आपको एक पूरी लिस्ट दिखाई थी, उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स और भी ऐड करने हैं। तो जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दिया करें आप लोग, ताकि सभी तक वीडियो पहुँचे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लेना। धन्यवाद।